नमस्कार स्वागत आपका मैं हूँ डाक्टर एलन वाइक नौग मादप्रदेश के दम्हू जेला मुख्यालाई से 15 किलोमेटर के दूरी परिस्टत गिराम पंचाइद बादकपुर में एक सरूबर मैं खुदाई के दोरान दो पाचान प्रतिमाएं मिली हैं एक प्रतिमाद पूर्ता सुरच्छ थे जबकि दूसरी प्रतिमाद खंडित हो गई है यहाँ पर जो चर्चा सुनी गई उठमें ये बताया जा रहा है यो सुना गया उठमें ये बात तामने आई कि जेचीवी के पंजे के कारण यह प्रतिमाद खंडित हुई है पुरातत्य बेता ही इस बात को बता पाएंगे कि प्रतिमा खंडेत हुई है या फिर उर्फ से ही ये तूटी हुई थी हाला कि अजिकारी बचाओं में हैं उनका कहना है कि खंडेत प्रतिमा ही यहां पर हमें ब्राप्त पुरी है सरोवर में खुदाई चल रही थी खुदाई कोन कर रहा था किसके साथ है और किसका हाथ है इस बात को लेकर भी चर्चाइब बनी हुई दमों के कलेक्टर सुधीर कुमार कोचर को जैसे ही जानकारी मिली कि मूर्तियां यहां प्राप्त हुई है उन्होंने तत्काली सम्मंदित अधिकारियों को भेजा और कहा कि मूर्तियां सुरच्छेत रहो और मामले की जाच के लिए उन्होंने आधिकारियों के दो प्राप्तें सामने आई एक अधिकारी का कहना है कि यहां जो खुदाई चल रही है उबवा है खुदाई है मंदिर समीती की अनुमती से हो रही है उनका कहना है कि ग्राम पंचायत की अनुमती है बहें दमो जन्पत पंचायत के मुख कारपल अधिकारी पिरिमतित पूनम दुवे का कहना है कि ग्रमीड विकाँ ब्विभाग द्वारा किसी प्रकार के कारितीच अनुमतिच अभी यहां नहीं दिगई है अगर इस प्रकार के इत्थती प्वाई आती है फिलाल में विविन्य प्रकार के प्रष्ण यहां पर उपज रहे हैं मूर्ती के दर्षन के लिए यहां पर स्त्रधालू पहुचने लगे हैं क्योंकि तरातन धर्म की मानताएं और परमपराएं हैं कि कणकण में हम यहां भगवान देखते हैं कणकण में शंकर देखते हैं और जब प्राचीन मूर्तियां मेली तो उसे को देखने के लिए उसके दर्शन के लिए पूजा नर्चन करने के लिए लोग यहाँ पर पहुंचने लगे थे मूर्ति को रखने सुरचित रखने के लिए अधिकारी जब पहुचे तो उन्हों ने वहाँ पंचनामा भी बनवाया अब पंचनामा जो है बह भी कुछ और कहता नजर आता है क्योंकि इसमें जो भासा लिखी गई है वह भासा कहती है कि कोई नती तो है जिसको बचाने का कारिश दिया जा रहा है मुरं मिट्टी निकल कर मंदिर के लिए जा रही थी मंदिर समीती की अनुमती है ग्राम पंचाईट की अनुमती है कि वह किशी अन्य जगे भीजी जा रही थी तो हमने ये भी तलाशने का प्रयाज किया तो हम वह पहुंच गए जहां मिट्टी डाली गई थी मंदर के पीछे नहीं वह एक निजीक कालोनी में भीजी गई मिट्टी थी कि अनुमती है कि अनुमती है कि अनुमती है कि मौके पर हमने नायब तैसिलदार रगुनन्दन चत्रवेदी और दमो जल्पत के मौके कारपलन अधिकरी त्रीमती पूनम दोबे से इस समंध में चत्रवेदी है बदगपुर में एक मूर्ती मिलने की सूचन अपराप्त हुई है क्या है पूरा मामला यहां ग्राम पंचात की सहमती से मंदिर द्वारा अपने नीजी उपयोग हेतु मौर्म की आउश्यक्ता थी तो जैसा लोगों ने बताया कि मंदिर समिती जैसी भी से सासकी तालाप से मुर्म खुदाई करवा रही थी रात में उस दरम्यान पत्तर की दो मूर्ती एक दो टुकडों में है एक पूरी साबूत मूर्ती है मिली हुई है जिसको हम लोगों ने सासम्मान पूजा पूजा अरचन कराके और मंदर में ही प्रंगर में रखवाया है और आगे सारी जानकारी फिर्मान के लेक्टर मोहदे को देंगे उज्या सर्वे कराया जाएगा कि अगर और मूर्ती उपलब्द है तो उनको इता इस् में इस तरफे ग्राम पंचयाइत अबानकपुर में एक मूर्ती मिली हुई है तलाओ के अंदर क्या है पूरा मामला यह सुचना प्राप्थ हुई कि खुदाई के दौनानी है कुछ मूर्तियां प्राप्थ हुई हैं जिसकी लोग पूर्जा अचना भी कर रहे हैं यह मूर में यह ग्राम पंचयाइत यहाँ पर उत्खनन कर रही थे तो क्या ग्राम पंचयाइत को अधिकार है यह ग्राम पंचयाइत को अधिकार नहीं और यह,IFAपावर उने पर्मिशन दी कि हहां से मुरूम दे जाएं यहीं किसाब से अपराद है कि लगातार छेत्र में उत्खरनन हो रहा है कि भू माफिया और अवेद उत्खरनन में लगे लोग अपनी साठ गाठ के चलते हैं वह बिविन्य प्रकार के कारे ऐसे करते हैं जिसके चलते हैं यहां भू घर्म संभता को नक्सान होता है जो इस्तिती होती है वह यहां पर उसके करण चरकार को नक्सान होता है वड़ी ऐसे भूमापिया लाग पहुंचाते हैं उनके लिए जो उनका साथ देते हैं चाइब और फास की अमला हो और या फिर नेसाफ हो हमने दमों के कलेक्टर सुधीर कुमार कोचर से इस समंद में चर्चाथे मूर्तियों को सुरक्षित रूप से मंदिर में रख लिया गया है तो जिस मूर्ति के बारे में आप भात कर रहे हैं उनके लिए पूरा जो हम पुरातव वालों को लगा रहे हैं कि इसकी पूरी सुरक्षा और इनका पूरा इनको जो है पूरी गडिमा और सम्मान के साथ विवस्ती तूरुप से रखा जाये उसकी पूरी चिंता हम लोग कर रहे हैं जहां तक तालाब की खुदाई या वो किस कारण से खंडित हुई इसके बारे में प्रश्ण है तो इसकी मैंने जांच के लिए आदेश दे दी हैं और यदि कोई भी किसी ने भी किसी तरह की नियम वरुद कारवाई की होगी तो उसको बिल्कुल उस पर कड़ी कारवाई की जाएगा इसी के लिए जो हमारे पुरा तत्व के विक्ति हैं उनको भीजा है वहां पर और हमारे नायब तसिल्दार और जो हमारे सीओ लगातार निगरानी करेंगा एदि महां पर इस तरह की और कोई मूर्थिया पाई जाती है तो उ मैंने वही आप से कहा कि इसके बारे में मैंने जांच के लिए कहा है उनको और वो जांच करके मुझे बताएंगे और यदि कोई दूर्शी पाई जाता तो हम करवाई करेंगे दूसरा अपने दमों के कलिक्टर सुदीर कुपार कुचर ने कहा है कि दोसी बक्से नहीं जाएंगे चांच के आदे दे दिये गए हैं कमेटी बना दी गई है और अगर कोई गड़वर करता पाया जाएगा तो उसके प्रत्र कारवाई अवश्य होंगे